हेलो फ्रेंड्स, जो आपको मेरी टेबल के ऊपर दिख रहे हैं पाउडर, मिनरल्स पाउडर, जो एक Bovimin-B Ultra है, जो केरस कंपनी का है, जो एक विरबे कंपनी का है, Chelated Agrimine Forte. इन दोनों पाउडरों के बारे में आज मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि इन दोनों में से अच्छा पाउडर कौन सा है और आप अपनी जो गाय, भैंस या भेड़ बकरी किसी को भी यदि आप अपने पशु को यदि देना चाहते हैं तो कौन सा पाउडर आपको ज़्यादा बेनिफिट कर फ़ायदा देगा और किस तरह का मिनरल मिक्सचर यदि आप अपने पशुओं को देंगे तो आपके पशु में सबसे ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। इन दोनों पाउडरों में से कौन सा पाउडर आपके पशुओं के लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिट यानी फ़ायदेमंद है, इस वीडियो में डिटेल से बताया जाएगा। वीडियो लंबी भी होगी, वीडियो को स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना। यदि वीडियो आप पूरी देखेंगे तो आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिलेगा, क्योंकि मेरे पास इस प्रकार के बहुत ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं कि सर कौन सा Mineral Mixture powder सबसे अच्छा होता है, इन दोनों में से कौन सा है, तो मैं आपको ये बताऊंगा। हालांकि दोनों ही Mineral Mixture powder अपनी जगह बहुत ही अच्छे मिनरल्स पाउडर हैं। तो मैं सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ जिस प्रकार से Chelated Agrimine Forte के बारे में किस तरह से आप पता लगाएं। जिस तरह से Chelated Agrimine Forte के अंदर आपको जो लिस्ट भी दिख रही है कि इसके अंदर पर केजी के अंतर्गत इसके अंदर क्या क्या मिला हुआ होता है। देखो, चिलेटेड एग्रीमिन के अंदर विटामिन ए सात लाख इंटरनेशनल यूनिट मिली हुई है, विटामिन डी थ्री भी है, दिख रहा आपको कितनी क्वांटिटी मिली है। विटामिन ई दो सौ पचास एम जी, इसके अंदर कोबाल्ट है, कॉपर है, आयोडीन है, आयरन है, मैग्नीशियम है, पोटेशियम है, सोडियम और manganese, sulphur, zinc, calcium, phosphorus, यानी कई एलिमेंट्स इस पाउडर के अंदर मिले हुए हैं। अब आपको जो स्क्रीन पर दिख रहे हैं इस तरह के जो कंपोजिशन या एलिमेंट्स जो तत्व हैं इस पाउडर के अंतर्गत मिले हुए हैं, जो क्या है Chelated Agrimine Forte, जो एक विरबे कंपनी का है, बहुत ही अच्छा पाउडर है और आपके पशुओं के लिए बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। एक और बताना चाहता हूँ कि इस पाउडर में कोई किसी तरह की गंध नहीं आती है, यानी आपका पशु आसानी से खा लेता है। जो पशु कई ऐसे पाउडर आते हैं जिनके अंदर गंध आती है, सुगंध आती है, तो उससे आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं जो पाउडर नहीं खाते हैं। तो चिलेटेड एग्रीमिन का भी बहुत फ़ायदा है। अब इसी के तौर पर मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि ये क्या क्या काम करते हैं। देखो, ये पाउडर जो Chelated Agrimine Forte है, ये पाउडर आप अपने पशुओं में किसी भी प्रकार की इनफर्टिलिटी, बांझपन से आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं। यदि आपके पशुओं में दूध की मात्रा कम हो गई है तो उसे दूध भी बढ़ा सकते हैं, यानी दूध की क्वालिटी भी आप अपने पशुओं की बढ़ा सकते हैं। या आपके पशुओं में जिस प्रकार से छोटे बछड़े हैं उनकी भी वेट गेन कर सकते हैं। उनको भी आप जितना ज़्यादा यदि आप छोटे बछड़े व बछड़ियों को यदि आप देंगे तो उनकी हाइट के साथ साथ वेट गेन के साथ साथ उनकी समय पर हीट में भी आएंगे और आपका पशु बांझपन में भी नहीं रहेगा। जब मिनरल मिक्सर जो पाउडर होते हैं वो आपके पशुओं में किसी भी तरह के जो ये मैंने मिनरल्स बताएं इनकी डेफिशिएंसी होने से बचाते हैं।
ऐसा कोई भी एरिया नहीं है जिस एरिया में परिपूर्ण आपके पशुओं को पूर्णतः एलिमेंट्स खाने या दाने से मिल जाएंगे। तो आप अपने पशुओं को मिनरल्स पाउडर आप अपने पशुओं को दें ताकि कई बीमारियों से उस पशु को बचा सकते हैं। इस बात का भी आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अब देखो इसके अंदर जिस प्रकार से Bovimin-B Ultra आता है जो एक केरस कंपनी का है, जिस प्रकार से एक पॉइंट दो के जी में है, ये ग्लाइसिन चिलेटेड है, वो चिलेटेड एग्रीमिन है, ये ग्लाइसिन चिलेटेड है। देखो ये पाउडर में क्या क्या मिला हुआ आता है पर एक पॉइंट दो के जी के अंतर्गत, जो आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा है। विटामिन ए ग्यारह लाख पचास हज़ार यूनिट्स इंटरनेशनल यूनिट होती है। इसी प्रकार इसके अंदर vitamin D three, E, nicotinamide, calcium, phosphorus, magnesium, sodium, selenium, potassium, copper, cobalt, iodine, iron, manganese, zinc, sulphur, chromium, nickel, biotin, L-lysine और मिथ्योनाइन। अब देखो इसके अंदर आप कहेंगे कि इनमें लगभग लगभग बराबर है, लेकिन इसके अंदर मिला हुआ क्या एक्स्ट्रा, इस पाउडर के अंदर पर्याप्त मात्रा में क्रोमियम अलग से मिला हुआ है और इसके अंदर बायोटिन की मात्रा है वो भी ज़्यादा मिली हुई है, और आपके पशुओं के लिए जिंक और आयोडीन का भी अलग से और विटामिन ई भी इसके अंदर ज़्यादा है। अब देखो इसके अंदर क्रोमियम है जो कि आपके पशुओं के लिए क्या काम करता है। क्रोमियम जो एक्स्ट्रा मिला हुआ वो क्या करता है कि आपके पशु में किसी भी प्रकार का स्ट्रेस है उसको दूर करता है, और यदि आपके पशुओं के जैसे चारा कम खा रहा है, भूख नहीं लग रही है, तो उसको भी आपके पशुओं को बढ़ाता है। साथ साथ जिस तरह के आप डाइजेस्टिव पाउडर देते हैं उससे भी आप इस पाउडर से बच सकते हैं। यदि ये पाउडर आप अपने पशुओं के देंगे तो डाइजेस्टिव का भी साथ में काम करेगा और शरीर की कोशिकाओं में ग्लूकोज और प्रोटीन की मात्रा को जिनकी मात्रा क्या है वो भी बढ़ जाती है, ताकि आपके पशु में एनर्जी आती है, जिससे क्या है कि पशु ब्याने के बाद पशु और बच्चा दोनों ही फायदेमंद रहते हैं। यानी ये जो पाउडर है ये आपके पशुओं की इम्यूनिटी भी बढ़ाता है, क्योंकि इसके अंदर क्रोमियम है, क्रोमियम का ये रोल है और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती बढ़ती है, यानी कई रोगों से लड़ने की कैपेसिटी उस पशु के अंदर आ जाती है। इसलिए जो Bovimin-B Ultra Powder है, ये पाउडर आपके पशुओं के लिए जो यदि इस प्रकार से जो पाउडर है इसके अंतर्गत ग्लाइसिन से रिलेटेड भी है और अल्ट्रा डोज मिली हुई है किसकी, विटामिन ई एंड जिंक और आयोडीन की, और साथ साथ निकिल एंड बायोटिन की। देखो इसके अंदर बायोटिन भी मिला हुआ है किसके अंदर, जो ये आपको दिख रहा है, और क्रोमियम भी Bovimin-B Ultra के अंदर। तो बायोटिन आपके पशुओं के लिए शरीर की अच्छी शाइनिंग करती है, आपके पशुओं में किसी भी प्रकार की स्किन डिजीज से बचाती है और आपके पशुओं की कई रोगों से लड़ने की कैपेसिटी प्रदान करती है और आपके पशुओं में अच्छी से अच्छी ग्रोथ के लिए भी बायोटिन का बहुत ही बड़ा रोल होता है। इसलिए इन दोनों पाउडरों में से यदि मैं बताऊं तो सबसे अच्छा बेटर पाउडर है जो है Bovimin-B Ultra. यदि यदि आपके एरिया में कहीं पर भी यदि आपको Bovimin-B Ultra मिलता है तो आप इस पाउडर का प्रयोग कर सकते हैं। यदि ये नहीं भी मिले किसी भी एरिया में तो आप जो व्हाट्सअप नंबर दिख रहे हैं इस नंबर पर भी आप संपर्क कर सकते हैं, जो केरस कंपनी का लगभग लगभग सभी एरियो में मिलता है। लेकिन ये पाउडर Chelated Agrimine Forte से अच्छा है, अच्छा रिजल्ट देता है, क्योंकि इसका प्रैक्टिकल करके भी मैंने देखा है। यदि आपके पास Bovimin-B Ultra नहीं मिलता, चिलेटेड एग्रीमेंट भी आपकी जगह बहुत ही अच्छा पाउडर है जहां हो सकता है। यदि आप अपने पशुओं को लगातार यदि आप Chelated Agrimine Forte दे रहे हैं तो आप एक बार ज़रूर केरस कंपनी का जो Bovimin-B Ultra आता है इसका प्रयोग करके देखें। मैं किसी भी कंपनी का कोई ऐड नहीं कर रहा हूँ, ये बात और सुन लेना कि कहेंगे कि सर आप केरस कंपनी का कोई ऐड करें, बिल्कुल भी ऐड नहीं है। दोनों ही कंपनी अच्छी हैं, दोनों का ही पाउडर मैं बहुत ही अच्छी तरह से उपयोग में लेता हूँ। चिलेटेड एग्रीमेंट भी उतना ही यूज़ में लेता हूँ जितना Bovimin-B Ultra भी होता है। जिस तरह से पशुओं की रिक्वायरमेंट होती है उसी के अनुरूप में ये पाउडर उपलब्ध कराता हूँ पशुपालकों को। यदि उसे चिलेटेड एग्रीमेंट की ज़रूरत है कि किस तरह की कमी है तो उसे मैं चिलेटेड एग्रीमेंट देता हूँ, और जिन पशु में ज़्यादा यदि कमी लग रही है जिस तरह की, तो मैं उसे Bovimin-B Ultra देता हूँ। ये आपके पशुओं की दूध की मात्रा भी बढ़ाता है, आपके पशुओं को हीट में भी लाने की कोशिश करता है, आपके पशुओं में ब्याने से पहले भी यदि आप देंगे तो भी आपके पशुओं की स्ट्रेंथ बढ़ाता है, मजबूत करता है, और छोटे यदि बछड़े बछड़ों को देंगे तो भी आपके पशुओं के लिए फ़ायदेमंद है। और एक और बताना चाहता हूँ कि इसकी डोज क्या है। देखो, इसकी डोज इस तरह से दी गई है, ये आप, आप किसी भी पशु को दे सकते हैं, गाय भैंस घोड़े को भी। यदि जिन गाय भैंस का दूध 10 लीटर है तो उसे आप 40 ग्राम पर डे के हिसाब से दे सकते हैं, 20 लीटर तक है तो उसे आप 60 ग्राम दे सकते हैं, और 20 लीटर से यदि आपके पशु का दूध ज़्यादा दे रही है तो उसे आप 100 ग्राम पर डे के हिसाब से आप Bovimin-B Ultra की डोज होती है। इसी प्रकार Chelated Agrimine Forte की 50 ग्राम से लेकर के 100 ग्राम तक डोज होती है, यानी चिलेट जो Bovimin-B Ultra है उसकी डोज थोड़ी कम होती है। और जिस तरह से ये आपको एम आर पी दिख रही है, जिस प्रकार से एक पॉइंट दो के जी में Bovimin-B Ultra तीन सौ छत्तीस रुपये के लगभग आता है, जबकि Chelated Agrimine Forte एक के जी का दो सौ पैंतीस रुपये के लगभग आता है। इन दोनों में इतना डिफरेंस है। इसी तरह आपको अदर जो पाउडर आते हैं मिनरल्स, उनके बारे में यदि आपको जानना है तो भी आप नीचे जाके कमेंट कर सकते हैं कि सर उनके बीच में कौन सा पाउडर अच्छा हो सकता है, दो पाउडरों के बीच में ये बताएं कि इन दोनों में से पाउडर कौन सा अच्छा है, उनके लिए भी मैं आपको वीडियो लेकर के आऊँगा। जिस तरह से मैंने आज की वीडियो में आपको चिलेटेड एग्रीमेंट और Bovimin-B Ultra के बारे में बताया, और जितने भी जो डेयरी फार्म हैं या जितने भी पशुपालक हैं वो यदि सुन ले, जिस तरह से यदि आपके पास Bovimin-B Ultra भी नहीं मिल रहा है लेकिन जिसके अंदर जो एलिमेंट्स मिले इस तरह के एलिमेंट्स यदि किसी बड़ी कंपनी के और पाउडर के अंदर मिल रहे हैं तो वो भी पाउडर आप उन पशुओं को दे सकते हैं जो ग्लाइसिन चिलेटेड हो। ग्लाइसिन चिलेटेड क्या है कि Chelated Agrimine Forte से बेटर होता है।
ये एक और बताना चाहता हूँ, ये आपकी सुविधा के लिए बताया मैंने, ताकि आप अच्छी तरह से समझाएं कि कोई किस तरह का पाउडर हम हमारे पशुओं को देना चाहिए। अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। यदि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ हो सके जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी करें। सब्सक्राइब करने से आपका कोई पैसा लगने वाला नहीं है, बट आपको बहुत ही अच्छी और प्रॉपर नॉलेज मिलने वाली है। और अपना जो दूसरा चैनल है उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब करें, जो विजेंद्र Vet Care है, उस चैनल पर भी बहुत ही अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपको ऐसे ही मिलती रहेंगी। एक और बताना चाहता हूँ कि ये पाउडर आप अपने पशु, किसी भी पशु को दे सकते हैं, चाहे वो प्रेग्नेंट है या नॉन प्रेग्नेंट, किसी भी पशु को दे, फ़ायदा ही फ़ायदा आपके पशु में देखने को मिलेगा। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।